ये कहानी बहुत ही पुरानी है। उस समय महात्मा गौतम बुद्ध पूरे भारतवर्ष में घुम घुम कर बहुत धर्म की शिक्षाओं का प्रसार कर रहे थे। धर्म प्रचार के सिलसिले में वे अपने कुछ अनुयायों के साथ एक गाव में घुम रहे थे। काफी देर तक ब्रह्मन करते रहने से उन्हें बहुत प्यास लग गई थी। प्यास बढ़ता देख उन्होंने एक शिश्य को पास के गाव से पानी लाने के लिए कहा। शिश्य जब गाव में पहुचा तो उसने देखा कि वहाँ एक छोटी सी नदी बह रही है जिसमें काफी लोग अपने वस्त्र साफ कर रहे थे और कई अपने गायों को नहला रहे थे। इस कारण नदी का पानी काफी गंदा हो गया था। शिश्य को नदी के पानी का ये हाल के लिए ये गंदा पानी ले जाना उचित नहीं होगा। इस तरह वो बिना पानी के ही वापस आ गया। लेकिन अधर गुरुजी का तो प्यास से गला सुखा जा रहा था। इसलिए पुना उन्होंने पानी लानेके लिए दूसरे शिश्य को भेज़ा। इस बार वो शिश जी उस नदी का जल सही में बहुत गंदा था परंतु जब सभी अपना कारे खत्म करके चले गए तब मैंने कुछ देर वहां ठहर कर पानी में मिली मिट्टी के नदी के तल में बैठने का इंतजार किया जब मिट्टी नीचे बैठ गई तो पानी साफ हो गया वही पानी लाया हूं महात्मा बुद्ध शिष्य का यह उत्तर सुनकर बहुत खुश हुए तथा अन्य शिष्यों को एक शिक्षा दी कि हमारा जीवन भी नदी के जल जैसा ही है जीवन में अच्छे कर्म करते रहने से यह हमेशा शुद्ध बना रहता है परंतु अनेकों बार जीवन में ऐ ऐसे भी क्षण आते है जब हमारा जीवन दुख और समस्याओं से घिर जाता है ऐसी अवस्था में जीवन समान ये पानी भी गंदा लगने लगता है दोस्तों इसलिए हमें जीवन में दुख और बुरायों को देखकर अपना साहस नहीं खोना चाहिए और धैर्य रखना च गंदी समान ये समस्याओं स्वयम ही दीरे दीरे खत्म हो जाती है